हेलो वर्बन स्वागेते अब सभीका अब सभीका बसनेर्टिव चैनल राय एजुकेशन मित्रों क्या पता है आपको कि गिरिफ्तार पुलिस आपको जब गिरिफ्तार करती है तो आपके क्या-क्या अधिकार होते हैं ये जानकारी नहीं रहती है तो तमाम मैक्सिमम इंडियन्स मैक्सिमम भारती व्यक्ति मैलाएं शोशित होती हैं अपने अधिकारों के हनन को लेकर तो आपको ये जानना पड़ेगा कि आपके अधिकार क्या है हर इंडियन को पता होना चाहिए ये नियम हर भारती को जानना चाहिए और पुलिस तो आपकी रक्षा के लिए है आपको नियम कानून पालन कराने के लिए है न कि आपके ओपर नियम कानून थोपने और आपके ओ जब पुलिस हमको गिर्फतार करती है या वो चाहती है गिर्फतार करना तो उसको किस नियम के तहट आपको क्रियाकलाब कराना पड़ता है अब जिसको नहीं पता है तो वो इन सारी मुसीबतों को तरीके से इसको लेता है और परशान रहता है तो इसी क्रम में यह जो हम कारों को जानिए और इसके बाद आपका जो भी व्यक्तिकत कमेंट करिएगा वीडियो को शेर करिएगा और सभी तक पहुचानी की कोशिश करिएगा क्योंकि हर एक व्यक्तिक अंदर कहने का एक डर है जिस डर को खत्म करकर उसको सामने आना पड़ेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो चलिए बातचीत करते हैं अगर पुलिस आपको गिरिफतार करती है तो आपको पता होने चाहिए क्या-क्या आपके कानूने अधिकार हैं पेन कॉपी ले लिजे या एक्टम ध्यान पूरोग सुनिए हेड़फोन लगा लिजे और ध्यान से समझिएगा और सब क अधिकार लोग करते हैं सुप्रीम गोट के इंपोर्टेंट लोग कि अगर पुलिस किसी को गैर कानूनी तरीके से गिरिफतार करती है तो यह न सिर्फ भारती दंड पक्रिया सहीता यानि CRPC का उलंगन है बलकि भारती समिदान के अनुछिद 20, 21 और 22 मिन दिये गे मौलिक अधिकारों का हनन भी है उसके खिलाब भी है जी हाँ बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं और हमारी सुरक्षा के लिए जो यह पुलिस कर्मी होते हो तैनात होते कई बार आम नागरिगों में खौफ की वज़ा बन जाते हैं ऐसे कई मामले सामने आए जब पुलिस में प्राप्त हैं कानुनी तोर पर जिसके होते वे भी पुलिस आपको ग्रफतार तो क्या हिरासत में भी नहीं ले सकेगी और ये कब होता है ग्रफतारी आपकी कब होती है बिना वज़ा कि जब आपको इन अधिकारों का इन कानुनों का नियमों का आपको पता ना हो काइदे स और आप कहीन कहीन शिकार हो जाते हैं इन सारी चीजों के ग्रिया कलाबु के अंतर गरे अगर आपको ये सारी चीज़े हो और आपके knowledge देए कोई चीज होता है कहीन भी आप खड़े हैं तो आपका दमखम होता है आपके knowledge की वज़य से कि उसको बहुत जानकारी है या फलाने वक्ती बहुत जानकार है जाकर उनसे कुछ समस्जेशन लेते हैं कुछ राय ले लेते हैं तो ये जानकारी ही बहुत इंपोर्टेंट है और इसी करम में हम आपको ये सारी चीजे परोस रहे हैं ताकि आप भी जानकार बने रहे तो सु सकता है अब सुप्रीम कोट की जो इंपोर्टेंट एक वकील हैं आपको उन्होंने बताया है कि अगर पुलिस किसी भी किसी को गैर कानूनी तरीके से ग्रफतार करती है तो यह न सिर्फ भारती दंड प्रक्रिया साहिंता यानि CRPC का उलंगन है बलकि भारती समिदान के सुप्रीम कोट यह इजाज़त देता है कि डिरेक्ट समिदान के अनुच्छत 32 के तैत आप सुप्रीम कोट जा सकते हैं आप पिडेता है तो और अपने पक्ष की लड़ाई स्वेम आप लड़ सकते हैं तो सबसे पहले आईए जान लेते हैं कि यह नियम कानून आए कहां से कोई वाद, कोई कानून, कोई केस ऐसा रहा होगा जो एतिया खासिक रहा जिसने यह नियम कानून आपको दिये हैं अधिकार दिये हैं तो सुप्रीम कोट के डीके बसु बनाम पश्चिम बंगाल राज और योगेंदर सिंग बनाम उत्तरपतेस राज के मामले में पुलिस गिरफतारी से सम्मंदित कानूनों का विस्तार से वडन किया गया है इनके मुताबिक पहला नियम है कि सीरपीसी की धारा पचास क या पचास एक के तहत पुलिस को गिरफतार किये गये वेक्ति को गिरफतारी का कारण बताना होगा यह सबसे इंपॉर्टेंट है आपका कि आप क्यों पुलिस उनको गिरफतार कर रही है अब धतकाल रूप से यह बताकर रीजन देकर तो ही आप गिरफतार कर सकते हैं यह पहला क्रम है जिसको आपको नोट करना होगा इसी के बाद अगर किसी व्यक्ति को गिरफतार करने वाली पुलिस अधिकार अधिकारी को उने ड्रेस में ही होना चाहिए इस चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कुछ exception case भी यहां पर होते हैं जैसे कोई वेक्ति है जिसका डर है कि वो भाग जाएगा अचानक जो च्छापव पढ़ते हैं तो कहने कि पुलिस civil ड्रेस में भी हो सकते हैं यह मजिस्ट्रेट से special offer special provision होगा special उनके तहत आग्या दी जाएगी मजिस्ट्रेट देगा उस थानिक अंतरकत का तो फिर वो वहाँ पर कारवाई करेंगे अचानक वाली civil ड्रेस में लेकिन आम तोर पर जो cases होते हैं और नॉर्मल में वेक्ति लोग नॉर्मल exception cases में तो यह उनके लिए है नहीं जो बहुत बड़े बड़े उनके खिलाफ cases होते हैं उनके लिए तो नहीं है आम वेक्तियों के लिए है जो बे फुजूल की डर जिनके मन में है पुल आपको रीजन बताना है पुलिस को आपको पुलिस बताएगी कि मैं ये फलाने फलाने रीजन की विज़े से आपको हम हिरासत में ले रहे हैं पहली बात दूसरी बात वो पूरे ड्रेस में होने चाहिए और तीसरी बात तुरंत वहाँ पर आपका अरिश्ट मेमो बनाये कि जैसे आपको कि पुलिस वाले गिरफ्तार करने आये तो आपको वह तुरंत अरिश्ट मेमो बनाएंगे Пर तक्षय में वहाँ पर नाम एक दो लोगों के नाम वहाँ पर लिए जाते हैं तो यह अरिष्ट मिमो बहुत इंपोर्टेंट हाला कि अपने आँ ऐसे ही चल जाता है धिला रवाईया है तो यह जानकारी आपको होनी चाहिए आप अगर उनसे यह सब बाते करेंगे अरिष्ट मिमो बनाईए रिजन क्या है आप मुझे गिरिफतार कर रहे हैं यह सब नियम अगर व्यक्ति सामने वाला पुलिस जानेगा तो जो फरजी तरीके से आपको परशान करते हैं वो नहीं करेंगे वो समझ जाएंगे कि आपको जानकारी है इस सारी नियमों के बारे में ठीक है अगला है कि अरिष्ट मिमो में गिरिफतार किये व्यक्ति से भी हस्ताक्षर करवाया होगा करवाना यह बहुत इंपोर्टेंट है करवाना यह सबसे इंपोर्टेंट है आपका भी यह जो व्यक्ति बीडित है जिसको क्रिया कलाब के अंतर लाए जा रहा है उसका सिगनेचर बहुत इंपोर्टेंट है अगले अनिम कहता है कि CRPC की धाराब 50 एक मताबिक गिरफ्तार किये गlorफ्तार होगा क्यों अपने गिरफ्तारी की जानकारी अपने परिवार या रिष्तिदार को दे सके ये नियम है CRPC की धारा 50 से ही के तहट कुछ धाराएं हैं जिनको आप अगर जानते हैं काइदे से तो आप ये परशान होंगे ही नहीं कभी जिनको इन सारी बारे में जानकारी नहीं रहती है कहिने के वहीं परशान होते हैं आज के समय में तो ये खौफ निकालिए अपने की मांग करता है तो व्यक्ति उसकी मेडिकल जांच कराएगी बहुत इंपॉर्टन फैक्ट है ये जैसे आपको सरीर में कहीं चोट लगी हो चोट चपेट लगी हो कमर दर्द हो पैर में कोई चोट लगी हो सिरदर्द कर रहा हो तो मेडिकल आपका टेस्ट होगा ये भी सवाली में भίας नहीं करती ए यह इंपोर्टेन बात है यह घानुन आको पता होना चाहिए ठीक है यह नियम आपका CRPC के धारा 54 के अंतरगत है और नियम है कानून के मुताबिक गिरफतार किये वक्ति की हर 48 घंटे के अंदर मेडिकल जांच होनी चाहिए सबसे इंपोर्टेंट है और आपका कितने समय तक पुलिस रख सकती हमको तहीं तो आपको पता ही होगा 24 घंटे के अंत पेश करना पड़ेगा पहली बात और CRPC के धारा 57 के तहरत पुलिस किसी वक्ति को 24 घंटे से जादा हिरासत में नहीं ले सकती है अगर पुलिस किसी को 24 घंटे से ज़्यादा हिराज़त में रखना चाहती है तो उसकी CRPC की धारा 56 मजिस्ट्रेट से इजादत लेनी होगी और मजिस्ट्रेट इस समंधमी इजाज़त देने का कारण भी बताएगा कि क्यों दिया गया है यह बहुत इंपोर्टेंट है 24 घंट आपको पता होना चाहिए अगला नियम बहुत इंपोर्टेंट है कि CRPC की धारा 41D के मताबिक गिरफतार किये वेक्ति को यह दिकार होगा कि वह पुलिस जांच के दोरान कभी भी अपने वकील से मिल सकता है साथ ही वह अपने वकील और परिजनों से बातचीत भी कर सकता है यह CRPC दार 41D आपको यह इजाज़त देता है कि आप अपने 12 घंटे के वो भी टाइम लिमिट है 12 घंटे के अंदर ही आप अपने सीधे और यह आप पुस्ताष अगर वो चाहेगा पुलिस वाला भी तो भी नहीं कर सकता है सीधे आप इस परश बोलिए कि मैं अपना वकील मुझे करना है और मेरा वकील ही आपको जवाब देगा मैं कोई पुस्ताष सबसे पहले आप पुस्ताष आपसे करी नहीं सकती जब तक आप अपना पुलिस हायर नहीं करते हैं यह बहुत इंपोर्टेंट है और उसके पास पैसे नहीं है तो उनको मुफ्त में कानूनी मद आए गया हैं लेकिन कहीं कहीं अधिकारों की जानकारी नहोंने के कारण हम कहीं कहीं परिशान होते हैं तो उम्मेद करूंगा कि आज यह अधिकार जो आपको मैं बता रहा हूं इस वीडियो में इससे आपकी बहुत मदद होगी और आप दोस्तों को भी बताएंगे इस वी यानि की असंगी अपराद इसके मामले इसके अगर डीटेल जाना है संगी अपराद और जंगी अपराद और असंगी अपराद क्या होता है डेस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट पूरी दे दी है आप देखिए कई धेर सारे आपको एफाईयार से रिलेटेड क्या होता सारी डीटेल आपको मिल जाएगी तो असंगी अफरादों के मामले में गिरफतार की जाने वाले वेक्ति को गिरफतारी वारेंट देखने का अधिकार होगा हाला कि जो कॉगनीजबल एफेंस होता है याई जो गंबीर अफराद है इसके परम पुलिस बिना वारेंट के भी आपको गिरफत कदार कर सकती है यह जंगी अफराद के अंतरकत आता है और आम तोर पर लोग इसके अंतरकत नहीं है जंगी अफराद यानि कि अटेंट टू मर पराद होंगे जिसके बारे में आपको बताया उसके बारे में पुलिस नहीं भी दिखा सकती है बिना वारन दिखा आपको गिरिफतार किया जा सकता है अब जहां तक मैलाओं की गरिफतारी का संब्ध है तो इसके बारे में CRPC और भी जादा सहज है कि CRPC धारा 4646 46 धारा उसका चौथा सेक्षन कहता है किसी महिला को सूरज डूबने के बाद और सूरज निकलने से पहले गिरिफतार नहीं किया जा सकता है हाला कि अगर किसी परिस्तिती में किसी महिला को गिरिफतार करना ही पड़ता है तो पहले area magistrate से इसकी जारज़त लेनी होती है फिर भी यह बहुत important है कि गिरफतारी जो पुलिस किसी महिला की करेगी तो महिला constable या महिला पुलिस ही करेगी पुलिस पुलिस वो इजाज़त बिल्कुल भी नहीं है छूने का यह बहुत बड़ा नियम है ज़ो हमारी महिला हो, हमारी बेहनों को पता होना चाहिए अगला नियम है कि CRPC की धारा 46 के मुताबिक महिला को सिर्फ महिला पुलिस करमी ही गिरफतार करेगी जैसा मैंने आपको बताया किसी भी महिला को पुरिस पुलिस कर्मी ग्रिफतार नहीं करेगा और CRPC की धारा 55 का सेक्षन A के मताबिक ग्रिफतार किये के व्यक्ति की सुरक्षा और स्वास्त का ख्याल पुलिस को ही रखना होगा यह जैसा मैंने मेडिकल का बताया आपको तो यह सारी चीज़ें डिटेल रही आपको कि अगर उक्त किसी भी कानून का पुलिस पाला नहीं करती है तो उसकी ग्रिफतारी गेर कानूनी होगी और इसके लिए पुलिस के खिलाफ कारवाई की जा सकती है बहुत इंपोर्टेंट आपको मैंने बताया और यह तो रहा कुछ इसके लावाँ इस्पेशल और कुछ चीज़ें जो आपको जानी चाहिए जैसे नाबालिक होते हैं 18 उम्र से कम बच्चे होते हैं बच्चियां होती है तो नाबालिक कैटेगरी के अंदरगत आते हैं अब नाबालिक बच्चे को पुलिस वर्दी में नहीं साधे कपड़े में देखें हर जगा अलग लग कितना सहज है हमारा दंड सहींता कि अगर आप इनको जानेंगे अपने अधिकार तो कहिंगे बहुत भाइदा होगा इनसे कि नाबालिक बच्चा जो भी रहेगा तो उसको बिना वर्दी में ही गिरफतार करेंगे इतना तक आए गया है कि वर्दी का टच भी बच्चे के पास नहीं आना चाहिए बच्चे के अंदर डर नहीं होना चाहिए सहज बहुत से बच्चे आपके पास आए और तो और आप साधे काप्रणे में गिरफतार करेंगे और उसको चिल्डरन कोर्ट में भी बिना वर्दी के ही आप उसको लेकर जाएंगे बच्चों का जो आपका कोर्ट होता वहां पे तो यह कुछ नियम कानून रहे जो उम्मिद करूँगा कि अगर आपको यह पता हो और इन सम्मंद में अगर आपको पुलिस नहीं आपको यह सारी चीज़ें डिटेल देती है तो आपके घरवाले भी जाकर टैरेट जाकर एसपी आफिस में आप उनको अपने जो भी क्रिया अकलाब हुआ वो बता सकते हैं परिजन के साथ जो पीडित है उनके बारे में उनके परिजन उनके रिस्तदार उनके दोस मित्र जाकर डैरेट एस्पी आफिस में मजा सकते हैं और एसपी के उपर यह नियम है अगर कई भविश में ऐसा कुछ हो तो आप उनको नियम कानून बता सकें ताकि वो किसी एह सहजिता का सामना ना करें और उनके अपने अधिकार हैं तो हम को ही आपको ही जानने चाहिए कहिने कि अच्छी बात होती है knowledge आपको देगी आपको नया भविश्य बनाने के लिए और नय समाज का निर्मान करने के लिए बेस्ट आफ लग डेस्क्रिप्शन ने कई चीजे हैं देख लीजेगा इस वीडियो को त्रूआट शेर करिएगा जन भागितारी जन जागरण ही अतियावशक है बेस्ट आफ लग थेंगे सुमाज